क्या ट्रैवल restrictions फिर दोबारा से लग सकती हैं? क्या visa process डिले हो सकता है या immigration process में कुछ परेशानियाँ आ सकती हैं? इन्हीं सभी सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगा मैं इस वीडियो में। दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स और क्लाइंट्स ने मुझसे पिछले कुछ दिनों में कांटेक्ट किया है और अपनी चिंता जाहिर की है। उन्होंने बोला है कि ये जो Covid की नई वेव आई है चाइना में, इसका क्या असर पड़ सकता है उनके ट्रैवल प्लान्स पे या visa process पे या immigration process पे या जो उनका स्टडी करने का प्लान है उस पे। तो मैं इस वीडियो में एक कोशिश करने वाला हूँ कि मैं आपके इन्हीं सभी सवालों के जवाब दे सकूँ। मैं शुरुआत करना चाहूँगा पर्सनल एक्सपीरियंस से। देखिए, मैं रेगुलरली ट्रैवल करता रहा हूँ सन 2014 से सन 2020 मार्च तक। 2020 मार्च में ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन शुरू हो गई, तो एक करीब सवा साल का पीरियड आया 2020 मार्च से लेके 2021 अगस्त तक, जब मैं नहीं ट्रैवल कर पाया। इनफैक्ट 2021 अगस्त से अब दिसंबर 2022 चल रहा है। मैं कहूँगा कि मैंने 50 से ज़्यादा फ़्लाइट्स ली, विद इन इंडिया भी फ़्लाई किया, यूरोप फ़्लाई किया और मैं मिडल ईस्ट में गया। तो बेसिकली फ़्लाइट लेते हुए मुझे कोई ऐसी दिक्कतें नहीं आई। इनफैक्ट मैंने कहूँगा कि करीब एक दर्जन से ज़्यादा Covid टेस्ट कराए होंगे। मैंने अपने Covid टेस्ट इंडिया में करवाए, दुबई में करवाए, इसके अलावा पोर्टुगल में करवाए, हंगेरी में करवाए। तो बहुत सारे पैसे Covid टेस्ट पे भी खर्च किए, लेकिन ट्रैवल करने पे एज सच कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, मतलब restrictions थी सॉरी, लेकिन मुझे कोई ऐसी दिक्कत नहीं आई। अब देखिए, जो आप लोगों की चिंता है या जो हमारे सब्सक्राइबर्स की चिंता है वो ये है कि क्या फिर दोबारा से ट्रैवल restrictions लग सकती हैं। मैं कहूँगा देखिए, ट्रैवल restrictions जो लगी थी पहली बार, वो लगी थी मार्च 2020 में। उस समय सिचुएशन थोड़ी सी दूसरी थी। उस समय एक तो दुनिया को Covid के बारे में बहुत ज़्यादा पता नहीं था और तैयार भी नहीं थी दुनिया। लेकिन हम देख सकते हैं कि 2020 के एंड से चीज़ें मतलब शुरू हो गई विद सम, जैसे आपको Covid टेस्ट करवाना पड़ेगा ट्रैवल करने से पहले, या उसके बाद फिर एक ये भी आया कि वैक्सीनेटेड लोगों लोगों को ही ट्रैवल करने दिया जाएगा। और कुछ कंट्रीज़ ने ये बोला कि अगर आप वैक्सीनेटेड नहीं हैं तो Covid टेस्ट होगा, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज़ ने कोई restrictions नहीं रखी। अब अभी जो इंडिया ने रिसेंटली ट्रैवल restrictions लगाई हैं वो बेसिकली लगाई हैं पांच कंट्रीज़ के लोगों पे, एक तो उनको Covid टेस्ट करवाना पड़ेगा। अब ये लोग हैं, मतलब अगर कोई पैसेंजर चाइना से आ रहा है, जापान से आ रहा है, कोरिया से आ रहा है, हांगकांग से आ रहा है, थाईलैंड से आ रहा है, तो इनका Covid टेस्ट होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें, दो परसेंट पैसेंजर्स जो भी इंटरनेशनल फ्लाइट से इंडिया आ रहे हैं उनका टेस्ट होगा। इनफैक्ट ऐसा एक टेस्ट मैंने फरवरी 2022 में दिया था। मैं बुडापेस्ट से एम्स्टर्डम होते हुए दिल्ली आ रहा था, तो मुझे एयरपोर्ट पे रैंडमली मतलब एयरलाइन स्टाफ ने रोका और फिर मेरा Covid टेस्ट हुआ था। तो देखिए, मेरा ये मानना है कि ऐसा कुछ रिस्ट्रिक्शन नहीं लगने वाला है कुछ भी मेजर। इनफैक्ट जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है या विश्व स्वास्थ्य संगठन है, उनका ये कहना है कि ट्रैवल restrictions का कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है। इनिशियल स्टेजेस में फ़ायदा हो सकता है, लेकिन ओवरऑल ये एक ऐसी राय है एक्सपर्ट्स की कि ट्रैवल restrictions का Covid को रोकने पे कोई ख़ास असर नहीं होता है। तो मैं कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है कि टेस्ट मैंडेटरी हो जाए, वैक्सीनेशन मैंडेटरी हो जाए, लेकिन ट्रैवल बंद हो जाएगा ऐसा मुझे नहीं लगता है। ऑलरेडी बेसिकली दुनिया में रिसेशन चल रहा है, तो कोई भी गवर्नमेंट ऐसा रिस्क नहीं लेना चाहेंगी। इनफैक्ट चाइना जो इस समय एपी सेंटर है Covid का, वहाँ पे भी जो ट्रैवल restrictions हैं उसको ख़त्म कर दिया है। वहाँ पे क्वारंटाइन रिक्वायरमेंट थी, वो ख़त्म कर दिया है। अगर हम मीडिया रिपोर्ट देखें तो हम देखेंगे कि चाइना के लिए फ़्लाइट्स दबा के बुक हो रही हैं, लोग चाइना ट्रैवल कर रहे हैं। इनफैक्ट एक बड़ा interesting story Times of India में है, उन्होंने बताया है कि कौन सी ऐसी कंट्रीज़ हैं जिसको आपको अवॉइड करना चाहिए आजकल ट्रैवल करना, क्योंकि वहाँ पे Covid के केसेस बढ़ रहे हैं। तो एक तरफ चाइना जहाँ पे Covid केस बढ़ रहे हैं, वहाँ पे ट्रैवल restrictions को हटा रहा है। तो टाइम्स ऑफ इंडिया कहता है आपको इस समय चाइना का ट्रैवल अवॉइड करना चाहिए, जापान का, US का, साउथ कोरिया का, ब्राज़ील का, जर्मनी का और फ्रांस का। अब मैं कहूँगा कि देखिए, अगर एसेंशियल है तो आपको ट्रैवल करना चाहिए। और visa process में डिले के बारे में देखिए, ऑलरेडी visa process delayed हैं। फॉर एग्जांपल US में तो अपॉइंटमेंट ही नहीं अवेलेबल है सन 2025 तक। और भी कंट्रीज़ का मैं देख रहा हूँ, पोर्टुगल में visa process डिलेड है, UK में डिलेड था, लेकिन अब उन्होंने अनाउंस किया है कि जो टूरिस्ट वीज़ाज हैं उनको पंद्रह दिन में प्रोसेस कर दिया जाएगा। और कंट्रीज़ भी स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश कर रही हैं अपने visa process को। इधर हंगेरी में भी मैं डिले देख रहा हूँ। शेंगन visa जो एप्लीकेशन का प्रोसेस उसमें भी डिले है, लेकिन कई बारी आपका visa मैंने ऐसा भी सुना है कि दो दो तीन तीन दिन में अप्रूव हो जाता है। हमारे क्लाइंट ओमान से है, इंडियन है, उनको visa दो दिन में मिल गया था। ऐसे ही हमारे इंडिया में बहुत सारे क्लाइंट हैं जिन्हें स्विट्ज़रलैंड का visa दो तीन दिन में मिल गया था, ऐसे ही स्पेन का भी visa मिल गया था। तो मुझे लगता नहीं है कि इसका बहुत ज़्यादा असर होगा।
अनलेस ये दुनिया ख़त्म हो रही है वो बात अलग है, लेकिन मैं ऑप्टिमिस्टिक रहूँगा। तो मुझे लगता नहीं है कि कोई मेजर ट्रैवल restrictions लगने वाली हैं। देखिए, हो सकता है कुछ कंट्रीज़ से फ़्लाइट्स बंद हो जाएं कुछ समय के लिए, फॉर एग्जांपल चाइना से, लेकिन इसकी संभावनाएं कम हैं। तो उम्मीद करते हैं कि 2023 अच्छा रहेगा सबके लिए। तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो भी आपके ट्रैवल प्लान्स हैं उस पर आप आगे बढ़ सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं जाते हुए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.